आज की डेट में कॉल और मैसेज करके स्कैम करना काफी ज्यादा कॉमन हो गया है अब स्कैमर जो हैं वो इस हद तक पहुँच चुके हैं कि वो स्कैम करने के लिए चीफ जस्टिस्ट आफ इंडिया डी वाई चंद्रचून का नाम भी यूज करने लगे हैं आपको बता दे कि पूरा मामला ये है कि एक एक स्यूजर ने बताया कि उसके पास एक मैसेज आया उस मैसेज में लिखा था हेलो मैं सीजे आई हूँ और हमारी कलेजियम की एक ततकाल बैठक है मैं कनाट प्लेस में फसा हुआ हूँ क्या आप मुझे कैप के लिए 500 रुपे भेज सकते हैं अदालत पहुँचते ही मैं आपके पैसे बापिस कर दूँगा ये मैसेज सेंट फ्रॉम आइपेड के साथ खतम हुआ मैसेज भेजने वाले की तस्वीर में सीजे आई डी वाई चंदर चोड की तस्वीर दिख रही थी देखते ही देखते ये जो मैसेज है वो काफी ज़्यादा तेजी से वाइरल हो गया अब इस पूरे मामले की गंभीरता को अगर हम समझें तो इस मैसेज में हम समझ सकते हैं कि जो C.J.I. यानि Chief Justice of India है उनके नाम से मदद लेने के लिए पैसे मागे जा रहे हैं और ये ठगी करने का एक तरीका है मामले की सीरियसनेस को देखते हुए C.J.I. यानि Chief Justice of India D.Y. चंद्रचूंड खुद सामने आये और वो काफी ज़्यादा एक्टेव हो गया है इसको लेकर उन्होंने दिल्ली पुलिस को कॉन्टेक करके इस मामले में धोका धड़ी की F.I.R. दर्ज करा दी है और साथ ही इस पूरे मामले की सीरियसनेस को समझते हुए जो Home Ministry है उसके जो Officers हैं वो भी Active हो गए है